Hello guys, tasty home cook में आप सभी लोगों का स्वागत है। आज मैं आप लोगों के साथ kurdai बनाने का बहुत ही बढ़िया तरीका शेयर करने जा रही हूँ। इस kurdai को मैंने मार्केट में देखा हुआ है, बहुत ही ये महंगी मिलती है। आप इसे अपने घर पे कम सामग्री में कम टाइम में ढेरों kurdai बना के स्टोर कर सकते हैं। खाने में बहुत ही कुरकुरी लगती है और इसका स्वाद बहुत ही बढ़िया लगता है। आप इसे एक बार बना लेते हैं तो साल भर तक स्टोर कर सकते हैं। तो चलिए इस kurdai को कैसे बनाना है, क्या-क्या चीज़ें यूज़ करनी है, मैं आप लोगों को इस रेसिपी में बताऊंगी। अगर आप लोगों को रेसिपी अच्छी लगे तो अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा और वीडियो को लाइक कीजिएगा। तो इस kurdai को बनाने के लिए हमें चाहिए मैदा। यहाँ पर मैंने एक कप लिया है मेजरमेंट करने के लिए, कोई भी आप बर्तन या फिर कप लीजिएगा। कप में हम ऐड करेंगे मैदा। तो यहाँ पर मैं पैकेट से डायरेक्ट मैदा डाल रही हूँ। ध्यान रखिएगा कि हमें जो है मैदे को दबा दबा के कप में नहीं डालना है, ऐसे ही नॉर्मली डालना है। उसके बाद हमें मैदे को छान लेना है। तो मैंने यहाँ पर एक छन्नी लिया है और इस छन्नी से हम मैदे को छान लेंगे। तो एक कप मैदा जो मैंने लिया था वो मैंने छान लिया है। अब यहाँ पर मैं आधा कप मैदा और ले लेती हूँ। मैं आपको यहाँ पर kurdai बनाने का सिर्फ तरीका बता रही हूँ, तो मैं यहाँ पर क्वांटिटी कम इस्तेमाल कर रही हूँ। आप साल भर के लिए स्टोर करेंगे तो आप क्वांटिटी ज़्यादा इस्तेमाल करिएगा। तो डेढ़ कप मैदा यहाँ पर टोटल लिया है मैंने और मैदे को छान लिया है। अब इसमें हमें डालना है पानी। तो पानी हमें नाप के इस्तेमाल करना है। डेढ़ कप मैंने मैदा लिया है तो इसमें हम पानी उसी के हिसाब से डालेंगे। तो यहाँ पर मैंने ये दो कप पानी इस्तेमाल किया हुआ है। अब हमें मिक्स कर देना है। तो जैसे ही आप मैदे में पानी डालते हैं आप देखेंगे कि इसमें जो है ना लम्स दिखाई देने लगता है। तो हमें इसे कलछी से अच्छे से मिक्स करना है। जितना अच्छे से आप मिक्स करेंगे उतना बढ़िया जो है पानी के साथ मैदा अच्छे से मिक्स हो जाएगा और गाढ़ा गाढ़ा घोल तैयार हो जाएगा। इस तरीके से आप कम टाइम में बहुत ही बढ़िया kurdai बना के तैयार कर सकते हैं और एक बार बना लेंगे तो आपको इतना ज़्यादा ये पसंद आएगी कि कभी भी आप जो है मार्केट से ख़रीदना पसंद नहीं करेंगे, हमेशा इसे अपने घर पे बनाना पसंद करेंगे। तो यहाँ पर देखिए मैदा जो है वो अच्छे से पानी के साथ मिक्स हो चुका है और गाढ़ा घोल जो है वो तैयार हो चुका है। अब हमें जो है इसे पकाना है। तो गैस का फ्लेम मैंने मीडियम रखा है और कंटिन्यू मिक्स करते हुए हम पकाएंगे। मैदा जैसे ही हल्का सा गर्म होना शुरू हो जाता है, ये जो है जमना शुरू हो जाता है। तो हमें इसे कंटिन्यू मिक्स करना है। अगर आप अपना हाथ जो है रोक देते हैं तो लम्स पड़ने लगता है और बर्तन से चिपकने लगता है मैदा। तो एक हाथ से आप मिक्स करेंगे ना तो दर्द होने लगता है, तो आप जो है हाथ बदल के मिक्स कर सकते हैं।
अगर जो है कढ़ाई या फिर आपने कोई भी बर्तन लिया है वो ज़्यादा हिल रहा है तो आप जो है पकड़ सकते हो। जैसे कि मैंने यहाँ पर पकड़ करके जो है मिक्स किया हुआ है। जैसे जैसे मैदा जो है वो पकता है ना, गाढ़ा होने लगता है और फिर जो है इसे जब आप मिक्स करते हो तो बर्तन से चिपकता बहुत ज़्यादा है तो अच्छे से मिक्स नहीं होता है। तो इस तरीके से देखिए मैंने यहाँ पर चम्मच से प्रेस करते हुए मिक्स किया हुआ है। जैसे जैसे आप देखेंगे कि मैदा जो है पकेगा, वो जो है डो के जैसा दिखाई देने लगता है। तो यहाँ पर जो हमने मैदे में पानी डाला था वो परफेक्ट मेज़रमेंट लिया हुआ था हमने, इसीलिए बहुत ही बढ़िया जो है यहाँ पर मैदा देखिए पक चुका है और डो जैसा दिखाई देने लगा है। तो आप ध्यान रखिएगा कि डेढ़ कप मैदा में आपको दो कप पानी इस्तेमाल करना है। लगभग दस मिनट का टाइम हो रहा है और मैदे का जो है डो इस तरीके से बनकर तैयार हो चुका है। अब इसमें हमें ऐड करना है नमक। तो यहाँ पर हम स्वादानुसार नमक इस्तेमाल करेंगे। नमक डालने के बाद हम फिर से मिक्स करेंगे। तो गैस का फ्लेम मैंने ऑफ़ कर दिया है और अच्छे से मिक्स कर देंगे ताकि नमक जो है डो के साथ सेट हो जाए। अच्छे से मिक्स करने के बाद हमें जो है डो को थोड़ी देर ठंडा होने के लिए रख देना है क्योंकि ये काफ़ी गर्म है। मेरे तरीके से एक बार आप जो है इस kurdai को बना के देखिएगा। ये kurdai बनाते समय हम ऑयल का इस्तेमाल नहीं करते हैं, जिसकी वजह से जो है ये कभी भी ख़राब नहीं होते। आप इसे सालों साल स्टोर कर सकते हैं। उसके बाद kurdai बनाने के लिए मैंने यहाँ पर एक जो है सेव बनाने की मशीन लिया है। मशीन में मैंने यहाँ पर ये मोटा वाला सांचा इस्तेमाल किया है। इसमें हम लगाएंगे ऑयल। पूरी मशीन के जितने भी पार्ट हैं सब में पहले आप ऑयल लगा दीजिएगा ताकि डो चिपके नहीं। और उसके बाद मशीन में जो है सांचे को अच्छे से सेट करेंगे। डो जब ठंडा हो जाएगा तो वो जो है चिपकना कम हो जाता है। तो आप हाथ में थोड़ा सा डो लेंगे, उसे हल्का सा प्रेस करके लंबा करिएगा और मशीन में जो है सेट कर देंगे। हल्का सा ऊपर से जो है चम्मच से प्रेस कर देंगे ताकि बढ़िया से सेट हो जाए। उसके बाद हमें जो है मशीन का कैप ऊपर से सेट करना है और फिर इस kurdai को बनाना शुरू करना है। तो kurdai फैलाने के लिए जो है आप कोई भी पॉलीथीन या फिर शीट ले सकते हो। मैंने यहाँ पर ये ब्लू कलर की शीट लिया हुआ है। ऊपर से हल्का सा आप मशीन को प्रेस करिएगा तो नीचे से निकलेगा और आप इस तरीके से kurdai बना सकते हैं। तो kurdai का साइज़ जो है वो बड़ा छोटा किया जा सकता है। मैंने मार्केट में जो kurdai देखा था वो थोड़ी बड़े साइज़ की थी, तो मैंने यहाँ पर इतने बड़े साइज़ की इस kurdai को बनाया हुआ है। इसी तरीके से सारी kurdai बनाने के बाद इसे हमें जो है धूप में सूखने के लिए रख देना है। तो यहाँ पर हमने मोटा सांचा इस्तेमाल किया है तो इसे सूखने में जो है थोड़ा सा टाइम लगेगा, मतलब तीन दिन का टाइम इस kurdai को सुखाने में लग जाएगा। अगर तेज़ धूप है तो दो दिन में भी सूख जाएगा। तो तीन दिन के बाद मैं आप लोगों को दिखा रही हूँ कुछ इस तरीके से kurdai सूख कर तैयार हो चुकी है। आप इसे किसी भी एयर कंटेनर में या फिर पॉलीथीन में कवर करके साल, दो साल, तीन साल स्टोर कर सकते हैं। आइए आप लोगों को फ्राई करके दिखा देती हूँ। तो गैस का फ्लेम हाई रखिएगा, ऑयल अच्छा गर्म होना चाहिए। कुड़ई डालेंगे, हल्का सा प्रेस करेंगे, अलट पलट करेंगे और बाहर निकाल लेंगे। एकदम दूध जैसी सफ़ेद सफ़ेद ये कुरडई बनकर तैयार हो चुकी है। देखने में बहुत ही प्यारी लग रही है और खाने में बहुत ही टेस्टी। तो मेरे तरीके से आप इस kurdai को बना के ज़रूर ट्राई करिएगा। एक बार बनाएंगे तो आपको इतना पसंद आएगी कि आप मार्केट से kurdai खरीदना भूल जाएंगे, हमेशा अपने घर पे बनाना पसंद करेंगे। रेसिपी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करिएगा, दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। मैं मिलती हूँ आप लोगों से एक नई रेसिपी में। Bye guys.